तो दोस्तों, आज के इस डिफेंस अपडेट के वीडियो में मैं आप लोगों को जिन तीन महत्वपूर्ण अपडेटों के बारे में बताऊंगा, उनमें सबसे पहला अपडेट तो ब्रिटेन के सिक्स जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट मतलब टेम्पेस्ट को लेके है, जहां पे बताया जा रहा है कि यूके के तरफ से भारत को इस एयरक्राफ्ट के प्रोजेक्ट के लिए सिग्निफिकेंट वर्क शेयर को लेके एक पैक्ट करने का ऑफर किया गया है। जबकि वीडियो के दूसरे अपडेट में मैं आपको ये बताऊंगा कि कैसे अब DRDO के द्वारा Kaveri इंजनों के बेस पे एक बारह मेगावाट के मरीन Gas Turbine डेवलप करने का तैयारी किया जा रहा है। जबकि वीडियो के आखिरी हिस्से में मैं आप लोगों को जिस खबर के बारे में बताऊंगा उससे आप काफी अधिक खुश हो जाएंगे, क्योंकि बताया जा रहा है कि ब्रह्मोस मिसाइलों को बेचने के बाद अब भारत की तरफ से फिलीपीन को आकाश और Pinaka मिसाइलों के ऑफर करने का तैयारी किया जा रहा है। तो डिटेल में इन विषयों के बारे में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन के भारत के दौरे के बाद कई तरीके के खबर आ रहा है कि भारत को ब्रिटेन के तरफ से टेम्पेस्ट प्रोग्राम मतलब सिक्स जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों के प्रोग्राम में ज्वाइन करने का ऑफर किया गया है। असल में अगर देखा जाए तो ब्रिटेन के द्वारा लगभग दो सालों से भारत को इस प्रोग्राम में ज्वाइन कराने का प्रयास चलाया जा रहा है और ब्रिटेन भारत को इस प्रोग्राम में इसीलिए चाहता है क्योंकि इससे प्रोग्राम में फंड किए जाने वाले देशों का संख्या भी बढ़ेगा और प्रोग्राम के अंतर्गत बनाए गए एयरक्राफ्टों को बेचने का मार्केट भी बढ़ेगा। पर अब रिपोर्टों में बताया जा रहा है कि शायद ऑफर के साथ साथ ब्रिटेन के द्वारा भारत के साथ साइजेबल वर्क शेयर पैक्ट को भी किया जा सके ताकि India के जो डेवलपर है वो इस प्रोजेक्ट में और अधिक ढंग से इन्वॉल्व हो सके। रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि इसमें सॉफ्टवेयर को बनाने का संभावनाएं सबसे अधिक है और ब्रिटेन भारत को इस प्रोजेक्ट में मतलब टेम्पेस्ट प्रोजेक्ट में सॉफ्टवेयर के डेवलपर के रूप में शामिल कर सकता है। हालांकि अब तक India के तरफ से ऑफिशियली इसको लेके कोई भी कमेंट नहीं किया गया है और ना ही कोई बड़ा जानकारी दिया गया है। पर बताया जा रहा है कि इस प्रोजेक्ट में ब्रिटेन के द्वारा भारत को एक मेजर सॉफ्टवेयर डेवलपर या फिर कहे तो संपूर्ण रूप से सॉफ्टवेयर को डिजाइन करने के बेस पे शामिल किया जा सकता है, जिनमें मिशन कंट्रोल सॉफ्टवेयर से शुरू करके राडार सोर्स कोड और ग्राउंड बेस्ड सिमुलेशन के सॉफ्टवेयर और पायलट के ट्रेनिंग के सॉफ्टवेयर तक शामिल होगा। दोस्तों, टेम्पेस्ट प्रोग्राम के अंतर्गत जिस फाइटर एयरक्राफ्ट के डेवलपमेंट किया जा रहा है उसे लेकर खबर यह भी है कि इसमें हाफ ईयरली बेस पे सॉफ्टवेयर अपग्रेड होगा ताकि एयरक्राफ्टों को ब्लॉक सूट में और अधिक एफिशिएंट बनाया जा सके। और अगर India इस प्रोग्राम में ज्वाइन करता है तो India के द्वारा सॉफ्टवेयर के डेवलपमेंट के साथ साथ modernisation, regular security pack, algorithm for AI based function और मेंटेनेंस सॉफ्टवेयर के साथ साथ ग्राउंड क्रू के और हथियारों को अपग्रेड करने के कोडों को भी बनाया जाएगा और हाफ ईयरली दर पे India के द्वारा लगातार प्रोजेक्ट में काम किया जाएगा। कुछ रिपोर्टों में यह भी बताया जा रहा है कि अगर India के द्वारा डायरेक्टली प्रोजेक्ट में नहीं भी जुड़ा जाता है तब भी सॉफ्टवेयर के काम को आउटसोर्सिंग के थ्रू हासिल किया जा सकता है और ऐसे में पूरा प्रोजेक्ट के लाइफ साइकिल में भारत को पांच से सात बिलियन डॉलर के वर्क शेयर भी मिल सकता है। दोस्तों, अब चलिए वीडियो के दूसरा अपडेट मतलब Kaveri marine gas turbine के बारे में जानते हैं। दोस्तों, आप सबको पता ही होगा कि DRDO के जो शाखा Gas turbine research establishment है, उसके द्वारा इंडियन एयरफोर्स के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए Kaveri प्रोजेक्ट के नाम से एक इंजन का डेवलपमेंट किया जा रहा था। बेसिकली इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत जो फाइनल प्रोडक्ट को एक्सपेक्ट किया जा रहा था वो तो तैयार नहीं हुआ, लेकिन प्रोजेक्ट के बाई प्रोडक्ट के रूप में कई तरीके के आधुनिक चीजों को अब तक निर्माण किया जा चुका है, चाहे वो Kaveri ड्राई इंजन हो या फिर अन्य कुछ इंजनों के मॉड्यूल। अब दोस्तों बताया जा रहा है कि Gas Turbine Research Establishment इस इंजनों का इस्तेमाल करके और एक बाई प्रोडक्ट या फिर कहे तो प्रोडक्ट का डेवलपमेंट करना चाहता है जो नेवी के इस्तेमाल में आ सके। बेसिकली इसे 12 मेगावाट के Kaveri marine gas turbine बताया जा रहा है और इसके ऊपर काम तब शुरू होगा जब मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस और नेवी के द्वारा इसे लेके एग्री किया जाएगा। बेसिकली यूक्रेन और रशिया का लड़ाई शुरू होने के बाद गैस टरबाइन को लेकर काफी अधिक अनिश्चितता पैदा हुआ है, क्योंकि भारत के द्वारा ज्यादातर गैस टरबाइनों को यूक्रेन से ही हासिल किया जाता था। इवन इस दरमियान खबर यह भी आया था कि मिड साइज के गैस टरबाइनों को भी इंडिजीनियसली डेवलप करने के ऊपर सोच विचार किया जा रहा है। ऐसे में Gas Turbine Research Establishment की तरफ से अगर इस प्रस्ताव को आगे बढ़ाया जाता है तो इसमें समर्थन आने का संभावनाएं अधिक होगा। दोस्तों आखिरी बार जब Kaveri marine gas turbine का टेस्ट किया गया था तब ये इंजन अपने पीक पावर के साथ लंबे ड्यूरेशन तक काम भी किया था। बेसिकली इसका test marine gas turbine test bed facility में किया गया था जो भारत के विशाखापट्टनम शहर में स्थित नेवल डॉकयार्ड में है। और दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ये टेस्ट फैसिलिटी असल में अधिकतम 25 मेगावाट के गैस टरबाइनों को टेस्ट कर सकता है। दूसरी तरफ ये बताया जा रहा है कि Kaveri marine gas turbine असल में मॉडिफाइड Kaveri इंजन है, जिसमें एक एडिशनल लो प्रेशर कंप्रेसर और टरबाइन का इस्तेमाल किया गया है और ये टोटली डिजाइन किया गया है फ्री पावर टरबाइन के लिए जो कि मरीन एप्लीकेशनों में इस्तेमाल हो सके। Gas Turbine Research Establishment का यह भी दावा है कि Kaveri इंजनों के जो कई तरीके के टेक्निकल इश्यूज था और को रिलेटेड इश्यूज था, उनमें से लगभग ज्यादातर इश्यूज को सॉल्व कर लिया गया है और इश्यूज को सॉल्व करने के साथ साथ ड्राई Kaveri प्रोजेक्ट को भी आगे बढ़ाया जा रहा है, जो कि एक नया इंजन है और इसका इस्तेमाल अनमैन स्ट्राइक एयरक्राफ्ट या फिर फ्यूचर के ड्रोनों में किया जा सकेगा। और साथ ही साथ दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इन ड्राई इंजनों में अगर एक आफ्टरबर्नर का इस्तेमाल किया जाता है तो लो थ्रस्ट वाले इंजनों का भी डेवलपमेंट करना संभव है। दूसरी तरफ Gas Turbine Research Establishment का यह भी दावा है कि Kaveri marine gas turbine में जो इश्यूज है उसे भी इनके द्वारा आसानी से सॉल्व किया जा सकता है। दोस्तों अब चलिए वीडियो के आखिरी हिस्से मतलब फिलीपीन को ऑफर किया गया आकाश और Pinaka मिसाइलों के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि हाल ही में फिलीपीन को ब्रह्मोस मिसाइलों को एक्सपोर्ट करने के सक्सेस के बाद अब DRDO और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अधिकारियों के द्वारा फिलीपीन के राजधानी मनीला में आयोजित किया गया एशियन डिफेंस एंड सिक्योरिटी 2020 में हिस्सा लिया जा रहा है, जो कि 27 अप्रैल से 29 अप्रैल के दरमियान आयोजित किया गया है। इस एग्जीबिशन में DRDO के द्वारा state of the art system से लैस और एडवांस टेक्नोलॉजी से लैस इक्विपमेंटों को प्रदर्शित किया जाएगा। और दोस्तों बताया यह भी जा रहा है कि DRDO के तरफ से इस एग्जीबिशन में India मेड कई सारे हथियारों को प्रमोट भी किया जाएगा और साथ ही साथ डीलों को भी कंडक्ट करने का प्रयास किया जाएगा। रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि DRDO के तरफ से बनाया हुआ Akash surface to air missile और Pinaka रॉकेट सिस्टमों को फिलिपीनी आर्मी के सामने हाईलाइट भी किया जा रहा है और अपने इन सिस्टमों के कैपेबिलिटीज को भी दर्शाया जा रहा है। दोस्तों, फिलीपीन के अगर एयर डिफेंस सिस्टम के आवश्यकताओं को देखा जाए तो Israeli state own company Rafael advance defence system के तरफ से फिलीपीन के एयरफोर्स को Spider ground base air defence सिस्टमों का सप्लाई किया गया है। पर फिलीपीन आर्मी अन्य तरीके के एयर डिफेंस सिस्टमों को हासिल करने में इंटरेस्टेड है जो ग्राउंड बेस्ड सिस्टम भी हो और साथ ही साथ स्ट्रेटेजिक लोकेशनों में खास करके वेस्ट फिलीपीन के सी के तरफ केंद्रित करके डिप्लॉय किया जा सके। दूसरी तरफ दोस्तों, रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि फिलीपीन अपने आर्मी के आर्टिलरी रेजिमेंट में नया मल्टी लॉन्च रॉकेट सिस्टमों को भी चाहता है, जो हाल ही में ही साउथ कोरिया से डोनेशन के रूप में करीबन 22 यूज्ड 130 मिलीमीटर के के वन थर्टी सिक्स कोरियोंग मल्टीपर्पज रॉकेट सिस्टमों को हासिल किया है। और DRDO की तरफ से फिलीपीन के सामने 214 मिलीमीटर के Pinaka गाइडेड मतलब 75 किलोमीटर रेंज वाले मिसाइलों के साथ साथ Pinaka मार्क टू ई आर मतलब 90 किलोमीटर रेंज वाले रॉकेटों का भी ऑफर रखा गया है। दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि Pinaka रॉकेट असल में DRDO की तरफ से निर्माण किया हुआ पहला गाइडेड रॉकेट है, जिसे कि मल्टी बैरल rocket launcher भी कहा जाता है। इन सिस्टमों का इस्तेमाल Indian Army के द्वारा कारगिल के लड़ाई में भी किया गया था। यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि Pinaka रॉकेटों के फिलहाल कई आधुनिक वेरिएंटों को भी तैयार किया जा रहा है, जिनमें Pinaka मार्क वन मतलब 37.5 किलोमीटर रेंज वाले मिसाइल के बाद Pinaka mark one enhance 45 kilometre range वाले मिसाइल शामिल है। Pinaka मार्क टू 60 किलोमीटर रेंज वाले रॉकेट है, जबकि गाइडेड Pinaka 75 किलोमीटर रेंज वाला रॉकेट है। ई आर आर या फिर कहे तो एनहांस रेंज रॉकेट जो कि 122 मिलीमीटर का रॉकेट है, ये 40 किलोमीटर रेंज वाला है, जबकि Pinaka मार्क टू ई आर मतलब एक्सटेंडेड रेंज मिसाइल 90 किलोमीटर रेंज वाला है। इसके एक मार्क थ्री को भी डेवलप किया जा रहा है जो 120 किलोमीटर तक धावा बोल सकता है। दूसरी तरफ अगर आकाश मिसाइलों को देखा जाए तो ये India के द्वारा बनाया हुआ पहला सरफेस टू एयर मिसाइल है। इसे साल 2009 में सर्विस में लाया गया था और इसका सबसे बड़ा इस्तेमाल करता है इंडियन एयरफोर्स और Indian Army है। दोस्तों, देखा जाए तो आकाश का भी कई तरीके के वेरिएंट है, जिनमें आकाश मार्क वन इसका पहला और बेस वेरिएंट है और इसका ही अपग्रेडेड वेरिएंट को आकाश वन एस कहा जाता है। रिपोर्ट के मुताबिक आकाश वन एस को हाल फिलहाल में ही टेस्ट किया गया था और ये 18 से 30 किलोमीटर रेंज में काम कर सकता है। आकाश प्राइम को भी हाल फिलहाल में टेस्ट किया गया था, जो इसके और एक अपग्रेडेड वर्जन है, जिसमें काफी अधिक मात्रा में इंडिजीनियस इक्विपमेंटों का इस्तेमाल किया गया है। और दोस्तों, इसके सबसे ताकतवर वेरिएंट है आकाश एनजी या फिर कहे तो next generation Akash missile. Reportedly इसका रेंज 40 से 70 किलोमीटर तक होगा। दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।